Hello everyone, welcome to Magnet Brains. Myself Prateek Karn स्वागत करता हूं आपका अपने यूट्यूब चैनल magnet brains पर, जहां पर आपको मिलता है क्वालिटी कंटेंट, क्वालिटी एजुकेशन, वो भी बिल्कुल बाकायदा फ्री ऑफ कॉस्ट। केजी से लेकर के class 12 तक का पूरा एजुकेशन सब आपको मिल जाएगा डिटेल्ड वीडियो फॉर्मेट में। और अगर आपको E-Notes चाहिए तो इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में एक लिंक होगी, वहां से आपको E-Notes भी मिल जाएंगे। ठीक है, एक और बहुत इंपॉर्टेंट बात कि जितनी इंटेंसिटी से पढ़ाई इंग्लिश मीडियम के चैनल पर चलती है, उतनी ही इंटेंसिटी के साथ पढ़ाई जो है वो इंग्लिश, वो हिंदी मीडियम के चैनल पर भी बाकायदा चलती है। वहां पर भी रिकॉर्डिंग्स हैं, वहां पर भी आपको लाइव सेशंस अवेलेबल हो जाते हैं। ठीक है, तो चलिए कहानी को स्टार्ट करते हैं। यहाँ पे chapter number 2 electrostatic potential and capacitance का एक तरफा टॉपिक स्टार्ट होने वाला है, which is equipotential surfaces. ठीक है, अब इसमें खास बात क्या है ना बेटा कि बोर्ड एग्जाम्स में जब सवाल आते हैं तो उसका एक बहुत फिक्स कैटेगरी होता है कि draw the equipotential surface for this charge configuration and this charge configuration. तो आपको दरअसल पूरा ड्रॉ करना पड़ता है पूरा ईपीएस equipotential surface. ठीक है, ड्राइंग इतनी कुछ टफ नहीं है, लेकिन उसके अंदर आने वाला हर एक मसला बहुत इंपॉर्टेंट है, because वहां से कभी-कभी न्यूमेरिकल्स भी निकल करके आपके सामने आ जाते हैं। अगर आपको ईपीएस का फंडा नहीं पता होगा तो उस पर्टिकुलर न्यूमेरिकल को सॉल्व करने में you will take more time rather than जिसे पता होगा वो जल्दी कर लेगा। ठीक है, तो चलिए बिना समय लगाए स्टार्ट करेंगे और आपको लेकर के आते हैं इसके पहले स्लाइड के ऊपर। ठीक है, तो क्या लिखा हुआ है, an equipotential surface is that surface at every point of which the value of electric potential is the same. ठीक है, इसका मतलब ये कि एक equipotential surface एक ऐसा सरफेस होता है जिस सरफेस पर हर पॉइंट पे इलेक्ट्रिक पोटेंशियल की वैल्यू जो है वो सेम रहती है। ठीक है, अच्छा यहाँ पे कहानी को स्टार्ट करने से पहले ना मैं आप लोग के सामने एक बहुत ही बेसिक फंडा है वो क्लियर कर देना चाहता हूं। सर कौन सा फंडा? सुनो बेटा, जैसे मान लो कि इसके पास चार्ज कितना है, इसके पास चार्ज है प्लस क्यू का। ठीक है, इसके पास चार्ज कितना है बेटा, चार्ज है प्लस क्यू का। अब अगर ये प्लस क्यू का सोर्स चार्ज है तो ये अपने आसपास क्या प्रोड्यूस कर रहा होगा, ये अपने आसपास इलेक्ट्रिक पोटेंशियल प्रोड्यूस कर रहा होगा। ठीक है, अब जैसे मान ले कि मुझे आर डिस्टेंस की दूरी पे, सेंटर से पकड़ ले दूरी कितनी है, आर डिस्टेंस की दूरी है। अब मुझे अगर आर डिस्टेंस की दूरी पर इलेक्ट्रिक फील्ड की इंटेंसिटी फाइंड आउट करनी है तो फॉर्मूला क्या होगा उसका, उसका फॉर्मूला था के क्यू बाय are का स्क्वायर। ठीक है, लेकिन अगर मुझे इस कंसर्न पॉइंट पे इलेक्ट्रिक फील्ड की वैल्यू नहीं, मुझे अगर इलेक्ट्रिक पोटेंशियल फाइंड आउट करना है, this is the concern point P, और मुझे यहाँ पे अगर पोटेंशियल फाइंड आउट करना है तो पोटेंशियल का फॉर्मूला क्या होता था, सुनते हुए चलना। Potential at that particular point is equals to formula होता है K Q over R, it's as simple as that. यहां तक कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। ठीक है, इसका मतलब पोटेंशियल किसी भी सोर्स चार्ज की वजह से अगर निकालना हो ना किसी भी पॉइंट पे, तो उसकी दूरी बहुत मैटर करती थी। अगर मैं डिस्टेंस को बढ़ा दूंगा तो पोटेंशियल की वैल्यू रिड्यूस हो जाएगी, अगर मैं डिस्टेंस कम कर दूंगा तो पोटेंशियल की जो वैल्यू है वो बढ़ जाएगी। It's as simple as that. ठीक है, ये वाला फंडा मेरे ख्याल से सुपर क्लियर दिमाग में हो गया होगा। ठीक है, ये हम लोग पहले भी देख चुके हैं ना।
अब तो ये एक तरह से आपका जो फर्स्ट पॉइंट है ना वो सर्व करेगा as the definition of EPS, ठीक है। Equipotential surface is that surface at every point of which the value of electric potential remains the same. Hence नाम आ गया है equipotential surface, एक ऐसा सरफेस जिसके हर पॉइंट पर पोटेंशियल की वैल्यू इक्वल रहती है या सेम रहती है, ऐसे सरफेस को कहा जाता है equipotential surface, ठीक है। Okay, by definition potential difference between two points B and A is equal to the work done in carrying a unit positive test charge from A to B. अब सर ये जो पूरा इंग्लिश में बताया गया है पॉइंट टू को, इसका हिंदी में साफ-साफ शब्दों में मतलब क्या होगा, तो जरा गौर करते हुए चलेंगे। पोटेंशियल डिफरेंस की बात की गई है, किसकी बात की गई है? Not about potential but about potential difference. मान लो एक पॉइंट है ए और मान लो एक पॉइंट है बी। अगर हम किसी चार्ज को ए से लेकर के बी तक मूव करवाते हैं, अगर हम किसी चार्ज को मान लो ए से लेकर के बी तक मूव करवाते हैं और जिस चार्ज को हम मूव करवा रहे हैं वो है टेस्ट चार्ज क्यू नॉट के बराबर, ठीक है। तो मैं लिख देता हूं कि जो मूविंग चार्ज है हमारे पास अभी, जो मूविंग चार्ज है हमारे पास अभी वो है क्यू नॉट के बराबर, ठीक है। आपसे पूछा कि what is the potential difference, तो अब जरा एक बात पे आप गौर करिएगा। According to the basic formula, according to the basic formula कहानी ये होती है कि, अ, पोटेंशियल डिफरेंस बी और ए के बीच में is defined as the amount of work done in moving a test charge, ठीक है, from that particular point to from, मतलब फा-, अ, ये इनिशियल पॉइंट से फाइनल पॉइंट तक लेके जाने में जो वर्क करना पड़ा उसको डिवाइड कर देंगे अपन मूविंग चार्ज से। It's as simple as that, ठीक है। तो इसलिए कहा गया है कि potential difference is defined as the amount of work done. इसलिए कहा गया है कि potential difference is defined as the amount of work done in moving a unit positive test charge. It's as simple as that, ठीक है। तो वही चीज यहाँ पे लिखी हुई है। अच्छा, ये जो पोटेंशियल डिफरेंस लिखा हुआ है ना, इसके बाद स्टेटमेंट में लिखा हुआ है, तुम मुझसे बोल दो कि सर आपने जो फॉर्मूला बताया उस फॉर्मूले में तो टेस्ट चार्ज का जिक्र हो रहा है, लेकिन यहाँ पे स्लाइड पे जो फॉर्मूला लिखा हुआ है उसमें टेस्ट चार्ज का जिक्र इसलिए नहीं हो रहा है because यहाँ पे कह दिया गया है कि it is a unit positive test charge, ठीक है। बेटा यूनिट पॉजिटिव टेस्ट चार्ज का मतलब क्या होता है? अगर कहीं लिखा है कि टेस्ट चार्ज इज यूनिट मतलब वन और पॉजिटिव मतलब प्लस का साइन कन्वेंशन है, तो प्लस वन कूलम का चार्ज कंसिडर करके हम चल रहे हैं किसको, यूनिट पॉजिटिव टेस्ट चार्ज को, ठीक है। कोई दिक्कत वाली बात नहीं, तो ये अपने पास कहानी है। अच्छा, if point A and B lies on an equipotential surface, तो क्या, क्या शानदार चीज होने वाली है, जरा गौर करिएगा। देखिए वर्क निकालने के लिए, मतलब ऑब्वियसली अगर आपको वर्क इवैल्यूएट करना है तो आपको पोटेंशियल डिफरेंस जो है वो इवैल्यूएट करना पड़ेगा, ठीक है। अब क्या हुआ है, जिन दो पॉइंट्स की हम बात कर रहे हैं, ए वाले पॉइंट की और बी वाले पॉइंट की, अगर वो ईपीएस पे लाई कर रहे हैं, मतलब equipotential surface पे लाई कर रहे हैं, तो यार पहली बात तो देख क्या होता है, ईपीएस कैसे बनेगा, equipotential surface कैसे बनेगा। भाई मैं एक सिंपल सी बातों में कहता हूँ, equipotential surface has to be symmetric, ठीक है। क्या बोला मैंने, equipotential surface has to be symmetric, मतलब मान लीजिए कि सेंटर पे कोई चार्ज रख दिया मैंने क्यू के बराबर, ठीक है, मैंने सेंटर पे कोई चार्ज रख दिया क्यू के बराबर। अब मैं यहाँ पे दो पॉइंट्स लेके आता हूँ, पॉइंट ए पॉइंट बी, ठीक है। ये मेरे पास एक equipotential surface बन चुका था और मैं यहाँ पे दो पॉइंट्स लेकर के आ गया, पॉइंट ए लेकर के आ गया, पॉइंट बी लेकर के आ गया। equipotential surface है तो मैंने इसको इमेजिनरी सेंस देने के लिए यहाँ से कटी हुई लाइंस बना दी हैं, या कटी हुई लाइंस तो नहीं, लाइंस बन गई थी उनको मैंने काट दिया है, कोई दिक्कत वाली बात तो नहीं है, ठीक है। अब देख क्या होता है ना, यहाँ पे अगर मैं ए की दूरी के, अगर मैं ए की दूरी की बात करूं या मैं बी की दूरी की बात करूं, दोनों की दूरी सेंटर चार्ज से आर के बराबर है। यहाँ से यहाँ तक की दूरी भी, यहाँ से यहाँ तक की दूरी भी, हर जगह की दूरी जो है ना वो है मान ले आर के ही बराबर, ये भी आर है और ये भी आर है। तो भाई ये जो पोटेंशियल जब मैं ए पे निकालूंगा ना, तो भाई पोटेंशियल मैं किसकी वजह से निकाल रहा हूँ, इस सोर्स चार्ज की वजह से निकाल रहा हूँ। क्या फॉर्मूला हो जाएगा, के क्यू बाई are. अगर मैं पोटेंशियल बी पे निकालूंगा तो वो भी क्या हो जाएगा, के क्यू बाई are ही हो जाएगा। तो आपने एक बात नोट करी कि यहाँ पे ए और बी जो है ना वो दोनों का पोटेंशियल बिल्कुल सेम आ रहा है, ए और बी जो है दोनों का पोटेंशियल जो बिल्कुल सेम आ रहा है। और उससे भी बड़ी बात क्या पता है कि इस equipotential surface पे आने वाले हर पॉइंट पर, इस equipotential surface पे आने वाले हर पॉइंट पर पोटेंशियल की वैल्यू जो है वो बाकायदा सेम ही आने वाली है, कोई दिक्कत वाली बात तो नहीं। इस equipotential surface पे आने वाले हर पॉइंट पर पोटेंशियल की वैल्यू बाकायदा से सेम ही आने वाली है। That's why इसको अपन कह सकते हैं कि हाँ भाई ये कायदे से equipotential surface ही है, ठीक है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। Now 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 अब जरा सुनते हुए चलना। अगर वर्क की बात करें, अगर मैं चलता हूं बाई फॉर्मूला, ठीक है, अब जरा गौर करते हुए चलना, क्या मस्त चीज तुमको बता रहा हूं मैं। जैसे मान लो अब मैं किसी एक चार्ज को ना ए वाले पॉइंट से मूव करवा के बी वाले पॉइंट तक लेके जा रहा हूं। मैं किसी चार्ज को अगर मैं ए वाले पॉइंट से मूव करवा करके मैं उसको बी वाले पॉइंट तक लेकर के जा रहा हूं, तो मैं ट्रैजेक्टरी कोई सी भी यूज कर सकता हूं भाई, मेरा जो मन करेगा। मैं चाहूं तो ऐसे स्ट्रेट ले जाता, मैं चाहूं तो ऐसे मैं उसको घुमा फिरा के लेके जा रहा हूं। अब क्या है, वो मेरी मर्जी है, ठीक है, because वैसे भी इलेक्ट्रोस्टैटिक वर्क डन जो है ना वो दरअसल क्या है कि पूरे पाथ पे डिपेंड करता ही नहीं है, वो पाथ पे डिपेंड करता ही नहीं है, उसको बस इस बात से मतलब है कि भैया इनिशियल पॉइंट क्या है और फाइनल पॉइंट क्या है, ठीक है। अब मैं ए से बी को स्ट्रेट लाइन पे ट्रैवल कर लूं या घुमा के ट्रैवल कर लूं, दोनों में ही वर्क डन का अमाउंट सेम आना है, ठीक है। मान ले, मान ले फॉर एग्जाम्पल अगर यहां से यहां तक का वर्क डन जीरो है ना, तो मैं घुमा के लेके जाऊंगा ना तब भी वर्क डन जीरो होगा, मैं स्ट्रेट लेके जाऊंगा तब भी वर्क डन कितना होगा, जीरो ही होगा, because वो पाथ पे डिपेंड नहीं करता है, ठीक है। नाउ भाई फॉर्मूला क्या होता है भाई, जरा गौर करते हुए चलना अच्छे से।
वर्क का फॉर्मूला होता है moving charge into potential difference. Work का फॉर्मूला क्या होता है बेटा? वर्क का फॉर्मूला होता है moving charge into potential difference. अब जरा गौर करेंगे यहाँ पे क्या हो रहा है, ए वाला पॉइंट है और बी वाला पॉइंट है, दोनों का पोटेंशियल बिल्कुल सेम है। ए वाला पॉइंट और बी वाला पॉइंट दोनों का पोटेंशियल बिल्कुल सेम है। तो यहाँ पे अगर दोनों का पोटेंशियल बिल्कुल सेम है, मतलब यहाँ पे there is absolutely no potential difference. अगर दोनों का पोटेंशियल बिल्कुल सेम है तो therefore there is no potential difference at all, there is no potential difference at all. ठीक है, तो work done is equals to Q naught और डेल्टा we क्या होता है बेटा? फाइनल पोटेंशियल माइनस इनिशियल वाले पॉइंट का पोटेंशियल। और सबसे प्यारी बात क्या है कि भाई इनिशियल और फाइनल पॉइंट दोनों बिल्कुल सेम है। इनिशियल वाले, इनिशियल वाले पॉइंट का पोटेंशियल और फाइनल वाले पॉइंट का पोटेंशियल, दोनों का पोटेंशियल बिल्कुल सेम था। तो यहाँ पे अपने पास पोटेंशियल डिफरेंस बिकम जीरो, तो वर्क डन बिकम जीरो। तो यहाँ से हमें क्या बात सीखने को मिलती है, यहाँ से हम क्या कंक्लूड कर सकते हैं कि अगर मैं कभी equipotential surface के ऊपर, सुनना मेरी बात को बहुत इंपॉर्टेंट है, अगर मैं कभी equipotential surface, अगर मैं कभी equipotential surface के ऊपर एक पॉइंट से किसी भी दूसरे पॉइंट तक अगर मैं किसी भी चार्ज को मूव करवा के लेके जाता हूं तो मुझे कोई भी वर्क करने की जरूरत नहीं होती है, because work निकालने के फॉर्मूले में सबसे इंपॉर्टेंट चीज क्या आता है, charge into potential difference. Potential difference की वैल्यू आएगी जब डिफरेंस कुछ होगा, लेकिन अगर मैं ऐसे कह रहा हूं equipotential surface, तो जो पोटेंशियल ए वाले पॉइंट का है वही पोटेंशियल बी वाले पॉइंट का है। So there is absolutely zero potential difference, and if the potential difference is zero then we need to do zero work in moving a test charge from that particular point to that particular point. It's as simple as that. ठीक है, तो देयरफॉर, देयरफॉर अब कलर चेंज करता हूं, therefore no work is done, therefore no work is done, therefore no work is done in moving a test charge, therefore no work is done in moving a test charge Q naught, therefore no work is done in moving a test charge Q naught from point A to point B, from point A to point B lying on the equipotential surface, from point A to point B lying on the equipotential surface, lying on the equipotential surface. समझ गए भैया? अब ये तो क्या है ना कि equipotential surface जो है ना वो नाम से ही उसका काम जो है वो बाकायदा पूरा क्लियर हो जाता है। तो ये रही इसकी कहानी, मेरे ख्याल से आप लोग को बेहतरीन तरह से समझ में आ गई होगी। आप इसका स्क्रीनशॉट लेंगे फिर आपको कहानी में आगे लेके चलते हैं।
चलें ठीक है, बहुत शानदार। तो ये वर्क डन जो है वो जीरो होगा, वो वाला फंडा मेरे ख्याल में आपके दिमाग में दिलो जहान में शानदार तरह से बैठ गया होगा, ठीक है। अब जरा कहानी को आगे बढ़ाएंगे। तो मतलब ईपीएस पे अगर आप किसी भी चार्ज को मूव करवाते हो तो भाई यहाँ वहाँ मत सोचना, सीधे तौर पे आंसर वर्क डन का जीरो बोल देना, क्योंकि वर्क डन जीरो ही होगा बिकॉज पोटेंशियल डिफरेंस कुछ भी नहीं होता, ठीक है। ये वाले स्लाइड का अगर आपको स्क्रीनशॉट चाहिए तो बिल्कुल स्क्रीनशॉट ले लो, उसके बाद फिर मैं आप लोग को इसमें कहानी में आगे लेके चलता हूँ। ये वाला हो गया बेटा फंडा पूरा क्लियर, चलो ओके। अब जरा देखें, अगर dl is the small length over the equipotential surface through which unit positive charge is carried, then यहाँ पर भी क्या होगा बेटा, वर्क डन और डिस्प्लेसमेंट के बीच में एंगल जो है ना वो एंगल बन जाएगा बाकायदा 90 के बराबर। अब ऐसा क्यों होगा जरा गौर करते हुए चलें, ठीक है। जैसे मान लीजिए कि ये अगर तुम्हारे पास एक equipotential surface है, it has to be symmetric ना यार, equipotential surface has to be symmetric. अगर यहाँ पे कोई चार्ज रखा हुआ है तो सर्कुलर ही बनेगा, वही सबसे सटीक रहेगा, ठीक है, सर्कुलर ही बनेगा, वही सबसे सटीक भी रहेगा। तो यहाँ पे क्या होता है कि ये अच्छा equipotential surface है तो रहेगा तो इमेजिनरी ही, equipotential surface है तो रहेगा तो इमेजिनरी ही, कोई दिक्कत वाली बात आपको यहाँ तक बिल्कुल भी नहीं होगी, ठीक है। अब जरा आप गौर फरमाते हुए चलें, अगर आप किसी भी टेस्ट चार्ज को मूव करवाते हैं, ठीक है, जैसे मान लो अगर आप टेस्ट चार्ज आपका मान लो यहाँ पर है, अगर आपने डिस्प्लेसमेंट डीएल का यहाँ पे करवा दिया, ठीक है, सुनते हुए चलना बड़े प्यार से, डीएल यहाँ पे हो जाएगा, लेकिन प्लस की ये जो प्लस का सोर्स चार्ज है इसकी इलेक्ट्रिक फील्ड कहाँ होगी, बाहर होगी ना भाई। तो यहाँ पे ई और डीएल में कितना बन गया एंगल, 90 डिग्री बन गया। और जब एंगल 90 डिग्री बन गया तो जब वर्क निकालोगे तो क्या होगा बेटा, सुनना, वर्क का फॉर्मूला क्या होता है, force into displacement into cos theta, ठीक है। अब एक काम करो, फोर्स को जरा खोल दो, तो फोर्स क्या होता है, test charge into electric field की इंटेंसिटी इंटू डीएल इंटू क्या हो जाएगा बेटा, कॉस थीटा। अब यहाँ पर जो थीटा है इस फॉर्मूले के अनुसार ये जो थीटा है ना, ये इलेक्ट्रिक फील्ड की इंटेंसिटी और स्मॉल डिस्प्लेसमेंट डीएल के बीच का एंगल होगा, ठीक है। तो हियर लिख दूं मैं इसको यहाँ पे, हियर थीटा क्या है बेटा, theta is the angle between, theta is the angle made between electric field की intensity and the DL vector. अब ये बात एकदम शानदार तरह से क्लियर है कि इलेक्ट्रिक फील्ड की इंटेंसिटी बाहर की तरफ जा रही है, DL vector right hand side में जा रहा है, तो ये एंगल जो है वो बन जाएगा 90 डिग्री के बराबर। तो हियर यहाँ पर जो थीटा है वो हो जाएगा 90 डिग्रीज के बराबर, और जब कॉस 90 की बात की जाएगी तो कॉस 90 होता है जीरो, तो देयरफॉर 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 यहाँ कर दूं मैं बेटा इसको यहाँ पे, therefore work done is equals to, देखो फोर्स को अपन ने खोल दिया क्यू नॉट इंटू ई में, फोर्स हो गया, डिस्प्लेसमेंट हो गया और एंगल मतलब कॉस 90, और कॉस 90 हो चुका है जीरो, कॉस 90 जीरो मतलब वर्क भी कितना जीरो। देयरफॉर वर्क डन भी कितना हो जाएगा जीरो। तो यहाँ से अल्टीमेटली कंक्लूजन वही निकलता है कि the amount of work done in moving any test charge from one point to another point on an equipotential surface is always zero. It's as simple as that. मैं यहाँ पे बना दूं बेटा कि ये जो सरफेस यहाँ पे बन के रखा है ना, this is none another than an equipotential surface. Equipotential surface. मेरे ख्याल से ये वाली कहानी आप लोग के दिमाग में बेहतरीन तरह से समा चुकी होगी, कोई दिक्कत नहीं होगा। जल्दी इस पूरी कहानी का स्क्रीनशॉट ले लो। इस तरह से भी आप ये प्रूव कर सकते हो कि भाई वर्क डन जो है वो जीरो होगा। इस तरह से मेरा मतलब ये है कि पहले हम लोग क्लियर कर चुके थे कि अब पोटेंशियल डिफरेंस जीरो हो गया था तो वर्क डन जीरो हो गया, और यहाँ पे तो हमने इसका बेसिक फॉर्मूला ही पूरा खोल के रख दिया और वहां से भी वर्क डन जीरो आ चुका है। It's as simple as that. ठीक है, चलिए अब जरा कहानी में आगे बढ़ते हैं। जो हमने बातें अब तक करी है ना, उसका एक तरह से यहाँ पे क्या आपको समरी मिल जाएगी। ठीक है, जो भी हमने बातें करी आपको इस त-, उसकी एक तरह से यहाँ पे समरी देखने को मिल जाएगी। तो मैं स्क्रीन से हट जाता हूँ ताकि आप प्रॉपरली इस थ्योरी को चेक कर सकें। ठीक है, क्या लिखा है, इलेक्ट्रिक फील्ड की intensity is always normal to the equipotential surface. ठीक है, पहली बात तो ये इलेक्ट्रिक फील्ड की intensity is always normal to the equipotential surface. अब इस बात को सपोर्ट करने के लिए जो डायग्राम आपको चाहिए होगा वो कौन बनाएगा, वो स्वयं मैं बनाऊंगा बेटा, कोई दिक्कत वाली बात थोड़ी ना। ठीक है, अब जरा गौर करो, मेरे पास कोई चार्ज यहाँ पे रखा हुआ है। ठीक है, तो ये बनाया भाई मैंने, इसका अपने पास क्या है, अरे बहुत ही गंदा बनाया, तो ये बनाएंगे इसको अपन ऐसे करके, ये सही बनता है, ऐसे ही सही बनता है। ठीक है, तो ये मैंने बनाया इसका क्या, equipotential surface, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। ठीक है, अब देख क्या होता है बेटा, इसके हर पॉइंट पे, हर पॉइंट पर जो पोटेंशियल की वैल्यू है वो बिल्कुल सेम आने वाली है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। ठीक है, अब जरा गौर करना, अगर ये प्लस का सोर्स चार्ज होगा तो इलेक्ट्रिक फील्ड लाइन जो है ना वो परपेंडिकुलरली आउटवर्ड्स ही निकलती है, है ना। अब सबसे मजेदार बात क्या है कि ये equipotential surface को अगर देखा जाए, सबसे मजेदार बात क्या है कि अगर equipotential surface को देखा जाए, अगर equipotential surface को देखा जाए तो equipotential surface के परपेंडिकुलर निकल गई है इलेक्ट्रिक फील्ड की इंटेंसिटी, इसलिए कहा जाता है कि इलेक्ट्रिक फील्ड की इंटेंसिटी is always perpendicular या is always normal to the equipotential surface. It's as simple as that. ठीक है, ओके, तो इलेक्ट्रिक फील्ड की इंटेंसिटी इज ऑलवेज नॉर्मल बोले तो परपेंडिकुलर टू द ईपीएस। अब मैं बोलूंगा इसको EPS, equipotential surface for any charge configuration. Equipotential surface through a point is normal to the electric field intensity at that point. ठीक है, एक ही बात है, घुमा के बोल दिया। ठीक है, मेरे ख्याल में कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। तो पहले वाले स्टेटमेंट भर को सपोर्ट करने के लिए ये रहेगा आपके पास शानदार सा फिगर। एक काम करो, उसको नोट करो, देयरफॉर से पॉइंट तक नोट करो और उसके बाद ये डायग्राम बना लो, आपका जो थ्योरी का स्टेटमेंट है ना उसको बहुत ही प्यारा सपोर्ट मिल जाएगा।
उसको बहुत ही प्यारा सपोर्ट मिल जाएगा, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। चले ओके, अब बात हो रही है किसकी? अब बात हो रही है सिंगल चार्ज की। किसकी बात हो रही है? एक सिंगल है भैया चार्ज, ठीक है। A single charge Q, the potential is given by basically this वाला formula, V is equals to K Q by R. हम लोग जानते हैं अगर एक सोर्स चार्ज क्यू है तो वहां से आर डिस्टेंस की दूरी पर अगर आपको पोटेंशियल निकालना है तो उसका फॉर्मूला क्या होता है? उसका फॉर्मूला होता है के क्यू बाई आर. इस पोटेंशियल का फॉर्मूला क्या होता है? के क्यू बाई आर. और इसमें जो के होता है ना वो बेसिकली क्या होता है? One by four pi epsilon naught, यहाँ पे क्यू यहाँ पे आर, तो पोटेंशियल क्या हो जाएगा? क्यू अपॉन चार पाई एप्सिलॉन not are. यहां तक हमें कोई दिक्कत नहीं है, हम लोगों ने तो in fact potential due to a source charge का जो डेरिवेशन था ना उस पर बेस्ड एक डेडिकेटेड लेक्चर आप तक पहुंच चुका होगा, प्लेलिस्ट में चेक कर लेना, वहां मिल जाएगा, ठीक है। तो वहां हम लोगों ने पूरा इसको डिराइव करके रखा हुआ है कि कैसे आया ये particular formula, it's as simple as that, ठीक है। Okay, this shows that potential is constant for a point charge only if R is constant. भाई जरा देख लो, सोर्स चार्ज तो गिवन है ही, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। तो पोटेंशियल की वैल्यू को अगर सेम रखना है तो एक काम करो, आर को चेंज होने से रोक लो भैया, ठीक है, because potential का फॉर्मूला तो ये सब रहा, इसमें चार पाई एप्सिलॉन not तो बचपन से ही कांस्टेंट है, ठीक है। तो अब पोटेंशियल को अगर चेंज करवाना होगा या अगर पोटेंशियल चेंज हो रहा है तो चार्ज या आर या फिर दोनों के दोनों चेंज हो रहे होंगे, तभी जाकर के पोटेंशियल की वैल्यू चेंज हो रही होगी, ठीक है। But for a given charge अगर हमने Q की वैल्यू कर ली है कांस्टेंट, ठीक है, तो फॉर अ गिवन चार्ज अब जो पोटेंशियल होगा ना वो सिर्फ और सिर्फ डिपेंड करेगा R के ऊपर, मतलब दूरियों के ऊपर डिपेंड करेगा, उसके अलावा किसी भी चीज पर डिपेंड नहीं करेगा, ठीक है। तो वही लिखा हुआ है, this shows that potential is constant for a point charge only if R is constant, only if R is constant, it's as simple as that, ठीक है। Hence equipotential surfaces for a single point charge are concentric spherical shells या spherical surfaces centered at the charge, ठीक है। भाई ये concentric circles हैं, जरा गौर करते हुए चलेंगे। ये जब हमने इसको मिटा रहा हूं मैं पूरा यहाँ से, ठीक है। देखो भाई, अगर मैंने यहाँ पे कोई चार्ज रखा हुआ है, प्लस क्यू का कोई चार्ज रखा हुआ है, ठीक है, तो मैं बनाऊंगा इसका क्या, equipotential surface. मैं बनाऊंगा इसका क्या, equipotential surface. तो भाई एक ये है surface, this is basically what equipotential surface, ठीक है, जिसका सेंटर का, जिसके सेंटर पे चार्ज स्वयं आ रहा है, ठीक है। अच्छा, एक equipotential surface का ऐसा ही बन सकता है, इसका equipotential surface एक ऐसा भी बन सकता है, इसमें भी कोई दो राय नहीं है। और भाई मैं अलग-अलग डिस्टेंसेस पर भी ले सकता हूँ, कोई इसमें भी कोई दिक्कत नहीं मुझे, ठीक है। तो सबसे प्यारी बात क्या है बेटा कि आप हर पॉइंट पे ज़रा चेक करना, जैसे for a given sphere, for a given sphere, जैसे मान लिया अगर मैं बात करता हूँ सबसे छोटे वाले स्फीयर की, अगर मैं इसकी बात करता हूँ तो मैं ए पे निकाल लूँ पोटेंशियल, बी पे निकाल लूँ पोटेंशियल, ये सेम रहने वाला है, ठीक है। मतलब ए का पोटेंशियल और बी का पोटेंशियल जो है वो सेम रहने वाला है, देयरफॉर ये वाला जो स्फीयर है ना वो कैसा हो जाएगा बेटा, ईपीएस, equipotential surface, ठीक है। अगर मैं बात करता हूँ, थोड़े से एकदम बाहर वाले की, सी वाला पॉइंट ले लिया और ये मैंने यहाँ कहीं इसी पे लूंगा बट डी वाला पॉइंट लूंगा, ठीक है। तो यहाँ पर भी क्या है बेटा कि सी का और डी का पोटेंशियल जो है वो बिल्कुल सेम है, ठीक है। तो अच्छा, सबसे प्यारी बात क्या है कि सिर्फ सी और डी की बात नहीं हो रही बेटा, इस बाहर वाले स्फीयर पे आने वाले हर पॉइंट पर ना पोटेंशियल की वैल्यू सेम होने वाली है। That's why ये बाहर वाला भी ईपीएस है, ये वाला भी ईपीएस है, ये वाला भी ईपीएस है, ये वाला भी ईपीएस है और ये वाला भी ईपीएस है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, ठीक है। और बेसिक फॉर्मूला क्या होता है, के क्यू बाई आर, वो तो अपने को पता ही है। जल्दी आप इसका स्क्रीनशॉट लेंगे बेटा। ये वाला फंडा पूरा क्लियर हो गया है, ये वाला फंडा पूरा क्लियर हो गया है। Three two one ready go, super clear super done, एक तरफा शानदार। चलो निपटाते हैं इसको। अब जरा कहानी में आपको आगे लेके चलते हैं, कुछ डायग्राम्स आपको दिखाएंगे। अब जो यहाँ पे ना चार पांच आने वाले हैं, यहाँ पे फिगर बेसिकली चार आने वाले हैं, तो इन चारों में आपको जो डायग्राम बना हुआ है ना उस पर नजरें गड़ा के रखनी है, आपको वैसा का वैसा बना करके आना आपके एग्जाम्स के अंदर, ठीक है। तो पहला वाला क्या है तुम्हारे पास, equipotential surface due to a point source charge. अगर कोई पॉइंट का सोर्स चार्ज है तो भाई इसमें इन्फिनाइट नंबर ऑफ ईपीएस मैं बना सकता हूं, डिपेंडिंग ऑन मेरे पास कितना बड़ा कैनवस है, ठीक है। मैं कितने भी नंबर ऑफ इलेक्ट्रिक, मैं कितने भी नंबर ऑफ ईपीएस मतलब equipotential surfaces बना सकता हूं। बस ध्यान रखना कि उन सबका सेंटर जो है ना वो सेम रहेगा इन सारे के सारे ईपीएस का। सबसे प्यारी बात यहां पे क्या है कि इस पूरे कलाकृति में सारे के सारे जो ईपीएस बन रहे हैं, सारे के सारे जो वो स्फेरिकल जो equipotential surfaces बन रहे हैं, जो स्फीयर बन रहे हैं, सबका सेंटर एक ही है और सबके सेंटर पे कौन है, पॉइंट चार्ज है, ठीक है। सारे ईपीएस का सेंटर कॉमन है और उस सेंटर पे क्या रखा हुआ है, पॉइंट सोर्स चार्ज रखा हुआ है। It's as simple as that. तो ये रहा तुम्हारे पास में ईपीएस का डायग्राम, मतलब equipotential surface का diagram due to a point source charge. समझ गए, इसका स्क्रीनशॉट हो गया। This was equipotential surface due to a point source charge. अगला वाला क्या है, for uniform electric field along X axis the equipotential surfaces are plane normal to the X axis, ठीक है भाई जरा गौर करना, अभी उसकी बात नहीं कर रहा हूं मैं, ठीक है, मैं बात कर रहा हूं अभी सिर्फ इसकी। मान लो मान लो मान लो अगर ऐसा होता है, अगर ऐसा होता है कि सारी की सारी जो इलेक्ट्रिक फील्ड लाइन्स है ना वो मान लो अगर इस तरफ जा रही हैं, सारी की सारी फील्ड लाइन जो है ना वो मान लो अगर इस तरफ जा रही है, तो होता क्या है बेटा कि जैसे मैं इलेक्ट्रिक फील्ड की लाइन में आगे बढ़ूंगा ना तो यहां पर पोटेंशियल की वैल्यू कुछ और है, यहां पर पोटेंशियल की वैल्यू कुछ और है, यहां पर पोटेंशियल की वैल्यू कुछ और है, ठीक है। लेकिन अगर मैं इसके एकदम बराबर पे लूंगा, पॉइंट बी ले लिया मैंने, यहां पे ले लिया, सी ले लिया, तो यहां पे पोटेंशियल जो ए का है वही पोटेंशियल बी का है, वही पोटेंशियल सी का है, कोई दिक्कत वाली बात तो नहीं है। तो भाई ये सब सेम लाइन पे लाई कर रहे हैं ना, Equipotential surface कैसे बनता है बेटा? जब हर पॉइंट पे पोटेंशियल की वैल्यू सेम होती है। अब क्या होता है कि अगर मैं यहाँ पे एक प्लेन बना दूं तो इन इन तीनों पॉइंट्स पर ना same amount of electric field की इंटेंसिटी पास आउट हो रही है, तो यहाँ पर पोटेंशियल की वैल्यू बिल्कुल सेम रहती है। और एक और चीज अगर मैं आपको बताऊं, एक फॉर्मूला था E is equals to minus dV by dr, जिसके अनुसार होता क्या है कि इलेक्ट्रिक फील्ड के डायरेक्शन में मूव करने पे पोटेंशियल की वैल्यू हो जाती है रिड्यूस, ठीक है। इलेक्ट्रिक फील्ड के डायरेक्शन में मूव करने पे पोटेंशियल की वैल्यू रिड्यूस हो जाती है। अब यहाँ पे क्या हो रहा है, अगर आप ए से जेड जाओगे तो भाई जेड पे पोटेंशियल की वैल्यू रिड्यूस होके मिलेगी, लेकिन अगर आप हल्का सा पीछे आओगे तो पोटेंशियल की वैल्यू कम रिड्यूस होगी। लेकिन अभी ए वाला पॉइंट, बी वाला पॉइंट, सी वाला पॉइंट तीनों सेम लेवल पे है ना भाई। जब तीनों सेम लेवल पे है तो वहां पे तीनों का पोटेंशियल सेम होगा। तो अगर मैं एक सरफेस यहां बना दूंगा ना तो वो मेरे पास क्या बन जाएगा बेटा, equipotential surface. It's as simple as that. उसका सबसे तगड़ा जो रिप्रेजेंटेशन है, एक काम करो ना, पहले इसका स्क्रीनशॉट ले लो, ठीक है, पहले इसका स्क्रीनशॉट ले लो, फिर मैं कहानी में आगे लेके चलता हूँ। ये वाला फंडा क्लियर है? Three two one ready go done. अब जरा गौर करना क्या हुआ है, एक बार जरा आप इस डायग्राम को देखिए, ठीक है। सारी की सारी इलेक्ट्रिक फील्ड लाइन जो है ना वो नीचे की तरफ आ रही है, सारी की सारी इलेक्ट्रिक फील्ड लाइन जो है वो नीचे की तरफ आ रही है। तो हमने यहाँ पे कुछ पॉइंट्स मार्क कर लिए, मान लीजिए फॉर एग्जांपल हमने यहाँ पे कुछ पॉइंट्स मार्क कर लिए कि भाई ये वाला है, ये वाला है, ये वाला है, ये वाला है, ये वाला है। अब मैंने क्या करा बेटा कि इन सारे पॉइंट्स पे ना एक मैंने प्लेन प्लॉट कर दिया, ठीक है। अब ये प्लेन पे ये सारे पॉइंट्स आ रहे हैं और इन सारे पॉइंट्स का पोटेंशियल जो है वो बिल्कुल सेम है। देयरफॉर ये जो मैंने ये स्क्वायर लैमिना मेरा बन के रखा है ना, ये मेरे पास equipotential surface नंबर वन है। सिमिलरली वही काम यहाँ पे हो रहा है, ईपीएस नंबर टू है। सिमिलरली ये काम यहाँ पे हो रहा है, तो ये equipotential surface नंबर थ्री बन जाएगा मेरे लिए। It's as simple as that. तो अब इस पूरी कहानी का स्क्रीनशॉट लो जोरदार तरह से। Three two one ready go done. Clear है भाई, कोई दिक्कत वाली बात तो नहीं है, दुख दर्द परेशानी पीड़ा तो नहीं। चलो बहुत शानदार, बी वाला पॉइंट डन हो चुका है। Equipotential surface for an electric dipole बहुत ही फेमस कैटेगरी का क्वेश्चन है, कई दफा रिपीट भी हो चुका है, तो मैं चाहूंगा इत्मीनान से बना लो भाई। ये किसी की आंखें लग रही हैं लेकिन ये आंखें कुछ पसंद नहीं आ रही, प्यारी आंखें नहीं है, डरावनी आंखें। चलो भैया ये वाला क्लियर हो गया। अब उससे भी डरावनी आंखें अगर तुम समझ पाओ तो ये रहे equipotential surface for two identical positive charges, ठीक है भाई, प्लस चार्ज और ये प्लस चार्ज, प्लस प्लस में क्या होता है रिपल्शन। ये ईपीएस यहां बन चुका है। मैं ये चाहूंगा कि आप इसका स्क्रीनशॉट ले लें, अगर बना सको, कलाकृति कर सको तो भाई ये बना लो, लग तो रही है, ये भी आंखें ही लग रही हैं।
चलो भैया ओके पक्का। तो ये अपने पास था बहुत ही सिंपल सा equipotential surface का लेक्चर। मेरे ख्याल में आपको यहाँ पे बिल्कुल भी परेशानी नहीं आई होगी, ठीक है, ऐसी मैं उम्मीद करता हूँ। अगर आपको लगा कि इस वीडियो ने आपकी हेल्प करी है, इस वीडियो को देख के आपका काम जो है वो सॉर्टेड हो गया है, अब ईपीएस में कोई परेशानी नहीं रहने वाली है, तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक करिए और इस वीडियो को शेयर करिए अपने दोस्तों के साथ, ताकि सब लोग जाकर के प्लेलिस्ट चेक कर सकें और सबको चले पता कि क्या क्या चीज़ें ऐड हो गई हैं Physics में और क्या धमाकेदार चीज़ें और भी ऐड होने वाली है, ठीक है। कुछ भी अगर आपका फीडबैक है, सजेशन है, तो आप कमेंट सेक्शन को यूज करके अपनी बातें मुझ तक पहुंचा सकते हैं और बड़े ही प्यार भरे शब्दों में, ठीक है। तो क्लास करते हैं यहीं पे खत्म। और जैसे कि आप लोग जानते हैं कि मैग्नेट ब्रेन जो प्रोवाइड करता है वो है English medium as well as Hindi medium वाली क्लासेस। मतलब जितनी इंटेंसिटी की पढ़ाई इंग्लिश मीडियम के चैनल पे हो रही है उतनी ही Magnet Brains हिंदी मीडियम के चैनल पर भी पढ़ाई चल रही है। रिकॉर्डिंग भी है, लाइव भी है, सारी फैसिलिटीज एग्जैक्टली जैसी इंग्लिश मीडियम पे अवेलेबल है वैसे ही आपको हिंदी मीडियम पर भी अवेलेबल हैं। तो अगर आप हिंदी मीडियम के स्टूडेंट्स हैं तो आपको परेशान होने की बिल्कुल भी जरूरत नहीं है। Magnet Brains के हिंदी मीडियम चैनल को जाकर के भी सब्सक्राइब कर लीजिएगा, ठीक है। तो उसके बाद बहुत सारे बोर्ड्स भी अवेलेबल है यहाँ पे, CBSE board, Delhi board, Bihar board, UP board भी कवर किया जाता है, एमपी बोर्ड है, राजस्थान बोर्ड है, वैदिक मैथ्स, क्रैश कोर्स और स्पोकन इंग्लिश। इसके अलावा अगर आपको कोई भी इंफॉर्मेशन चाहिए तो आप Magnet Brains के ऑफिशियल वेबसाइट पर विजिट कर सकते हैं। Thank you so much.